हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका देश दुनिया के सबसे बड़ी खबरों में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, रेलवे में अगर 15 अप्रैल को आपका train चलेगी या नहीं चलेगी, ये बात को लेकर काफ़ी लोग जो है सवाल पूछ चुके हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ बातें जिससे आपको साफ हो जाएगी कि लॉकडाउन अगर आपका बढ़ता है तो उसके बावजूद क्या train चलेगी या नहीं चलेगी। तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे देश के सबसे गंभीर विषय यानी कि कोरोना वायरस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बता दें आपको देश में इस समय क्या हालात हैं। इस समय साढ़े छः हज़ार से ज़्यादा जो है केसेस पाए गए हैं और आंध्र प्रदेश में तीन सौ तिरसठ केसेस, मैं आपको सिर्फ टॉप बता रहा हूँ जिसमें सबसे ज़्यादा पाए जाए। दिल्ली में हो गए आठ सौ अट्ठानवे, बात करें गुजरात में दो सौ इकतालीस, हरियाणा में एक सौ उनहत्तर और सबसे बड़ा जो है सबसे ज़्यादा जो केसेस है तेरह सौ चौंसठ जो है वो है महाराष्ट्र में। जी हाँ दोस्तों, तो इस प्रकार दोस्तों जो है सबसे ज़्यादा जो केसेस हैं राजस्थान में चार सौ तिरसठ, आठ सौ चौंतीस तमिलनाडु में, तेलंगाना में चार सौ तिहत्तर। इसी बीच ये खबर आई है दोस्तों कि पंजाब ने जो है अपना कोरोना वायरस की वजह से, जी हाँ दोस्तों, लॉकडाउन जो है उन्होंने एक्सटेंड कर दिया है, यानी एक मई तक। तो यानी कि एक मई तक पंजाब में कोई भी चीज़ यहाँ से वहाँ नहीं जाएगी। लेकिन उन्होंने एक चीज़ को खास जो है कहा है कि किसानों के लिए जो है छूट है, यानी कि किसानों के लिए गेहूं की खरीद होगी बीच में ही, तो उनके लिए जो है छूट रहेगी। लेकिन सफ़र को लेके, जी हाँ दोस्तों, यानी कि यातायात को लेके पंजाब सरकार ने साफ साफ कह दिया है कि लॉकडाउन है। लॉकडाउन का मतलब यही होता है कि आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी होगी और आपको अपने घर में रहना होगा। सेम यही चीज़ आपको जो है उड़ीसा में भी देखने को मिली। जी हाँ दोस्तों, उड़ीसा में नौ अप्रैल को ही वहाँ के मुख्यमंत्री ने कह दिया कि लॉकडाउन जो है वो तीस अप्रैल तक चलेगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने अभी तक देखा कि सभी का जो अनुमान था कि पंद्रह अप्रैल को लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, उसके बाद देश भर में जो है ट्रेनें चलेंगी और सभी लोग जितने भी मजदूर भाई बहन हैं, जो भी यात्री फंसे हुए हैं दूसरे राज्यों में, उन्हें जो है सुरक्षित उनके घर पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन हालात को देखते हुए ऐसा जो है पॉसिबल नहीं है। अगर लॉकडाउन खुलता है या आगे बढ़ता भी है तो भी जो है ट्रेनें को चलाना थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि इतने लोगों को एक साथ लेके जाना एक जगह से दूसरी जगह, और कोरोना वायरस जिस हिसाब से बढ़ रहा है उस हिसाब से जो है ये खतरे से खाली नहीं है। उसकी वजह से दोस्तों ये अंदाज़ा हम लोग लगा सकते हैं कि लॉकडाउन अभी आगे बढ़ेगा बाकी के राज्यों में भी, क्योंकि पंजाब और उड़ीसा में इतने ज़्यादा केस नहीं थे जितने दिल्ली, आपके दिल्ली में है, लद्दाख में है, केरल में है, तमिलनाडु में है, महाराष्ट्र में है। तो ये राज्य ज़्यादा हैं, उसके बावजूद जो है यहाँ पे लॉकडाउन के होने के चांसेस ज़्यादा है। इस प्रकार उड़ीसा में सिर्फ चौवालीस हैं, टोटल केस चौवालीस थे, जबकि उन्होंने जो है लॉकडाउन लगा दिया। पंजाब में एक सौ एक केस थे, लेकिन महाराष्ट्र में तेरह सौ केस हैं। पंजाब दिल्ली में अगर देखें तो नौ सौ केसेस हैं। तो यहाँ पे सब में जगह आपको जो है लॉकडाउन देखने को मिलेगा ही। पंद्रह अप्रैल के बाद भी जो है ट्रेनें नहीं चलेंगी दोस्तों। ये साइन जो आंकड़े हैं उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। और अगर आप लोगों को आ, कुछ नई अपडेट आती है तो मैं उसके बारे में ज़रूर जानकारी दूंगा सबसे पहले Smart News के चैनल पे। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम उम्मीद कर सकते हैं कि लॉकडाउन खुल जाए, लेकिन जैसे हालात हैं हमारे हिसाब से दोस्तों लॉकडाउन जो है एक्सटेंड हो चुका है, दो राज्यों में हो चुका है, बाकी के राज्यों में भी जो है नंबर लगेगा ही। अभी चार दिन में जो है फैसला आ जाएगा, फिर पता चली जाएगा फाइनली कि train चलेगी या नहीं चलेगी।